Hello friends, welcome once again to Health Made Easy और मैं हूँ Dr. Neeraj Friends Quick Exercise Series के आज के वीडियो में मैं आपको नी पेन को क्योर करने के लिए एक बहुत ही effective exercise बताने जा रहा हूँ यह किसी भी तरह की नी पेन को क्योर करने में सक्षम है, बहुत ही effective exercise है चाहे वो osteoarthritis का pain हो, चाहे वो rheumato arthritis का pain हो, चाहे वो gout का हो, चाहे वो knee joint की किसी ligament injury का pain हो या किसी भी तरह की knee joint से related condition का pain हो, उसको क्योर करने में exercise बहुत ही effective होती है तो आईए फटा-फट शुरू करते हैं और मैं आपको यह बताता हूँ कि exercise किस तरह से करनी है आप इस वीडियो पे देखिए किस तरह से मैं करना हूँ, आपको एक बड़ा towel या double bed sheet लेनी है और उसको roll करके घुटने के नीचे place करना है, अब घुटने से इस roll को या towel को दीरे-दीरे आपको नीचे की तरफ प्रेस करना है और घुटने को हलका सा tight करना है, घुटने से इस towel या bed sheet को downwards प्रेस करना है, 5 second hold करना है और उसके बाद दीरे-दीरे release कर देना है फिर से वापस इसी pattern को revise करना है, घुटने से इस towel या bed sheet को नीचे की तरफ प्रेस करना है, 5 second hold करना है इस position पर और release कर देना है इस exercise को 15-20 repetition के एक site में आपको revise करना है और दिन में 3 बार revise करना है ये exercise जैसा कि मैंने बताया किसी भी तरह की knee pain को cure करने में बहुत ही effective role play करती है आप इस exercise को ज़रूर try करें और आपके जो भी experience हो वो आप मेरे साथ share करें अगर आपका इस exercise से related किसी भी तरह का question या query है तो आप comment section में मुझे लिख कर पूर सकते है quick exercise series में आप किस condition से related videos देखना चाहते हैं उसके बारे में भी आप मुझे लिख कर बता सकते हैं ताकि मैं उस related videos आप के लिए बना सकूँ क्योंकि आज कल हम सभी लोग इतने busy हैं इस वज़े से मैंने ये quick exercise series शुरू की है ताकि at least अगर अपने busy schedule की वज़े से हम बहुत time exercise के लिए नहीं निकाल पाते हैं तो इन quick exercise की help से हम at least कुछ rehabilitation तो start करी सकते हैं और अपनी painful condition को recover करने में कुछ step तो आगे बढ़ी सकते हैं तो friends आप इस exercise को करें मैं आप से मिलूँ अगले वीडियो में तब तक आप सभी अपना बहुत ध्यान रखें goodbye